नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का हमारे चैनल राजभर एक्सप्रेस में हार्दिक स्वागत है। आज हम हैं नेरल महाराष्ट्र की धरती पे, जहां पे सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी महाराष्ट्र के उपाध्यक्ष Dr. Lalji Bhardwaj जी मौजूद हैं। तो आइए उनसे जानते हैं सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी की कुछ गतिविधियों पे। सर, आपका हमारे चैनल पे हार्दिक स्वागत है।
पहले तो सर मैं आपके चैनल को धन्यवाद देता हूँ, कोटि कोटि नमन करता हूँ। हाँ
सर, आपसे हम सवाल करना चाहेंगे और जो महाराष्ट्र की जो टीम है सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी की, कहाँ तक काम कर रही है सर?
सर, हमारी जो महाराष्ट्र की टीम आज जो है सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी के सारे जो हमारे कार्यकर्ते हैं, बहुत ज़ोर शोर में जो है यहाँ अपना एक जज्बा जो है बना के रखे हैं सर।
सर, जानना चाहेंगे उत्तर प्रदेश में जो घोसी विधानसभा का जो उपचुनाव होने वाला है, इसमें क्या भागीदारी है सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी की?
सर इसमें तो हमारी जो है पार्टी सुहेलदेव भारती पार्टी बहुत ही अपना एक तन मन धन लगा के इतना जोर दिया हुआ है कि हम इस विधानसभा घोसी उपचुनाव को जीतेंगे। जैसे कि हमारे पूर्व मंत्री ओमप्रकाश राजभर जी और Dara Singh Chauhan को लेके सारे विधानसभा के हर गांव में, हर खेतों के अंदर जा जा के लोगों की अपने जीत की जो है एक मांग कर रहे हैं। तो हमारा ये जो है घोसी विधानसभा चुनाव जो पाँच दिसंबर को होने जा रहा है, इसमें हमारी जो है Dara Singh Chauhan की निश्चित जीत होगी।
सर, यहाँ पे तो समाजवादी पार्टी भी काफ़ी दावेदारी कर रही है कि नहीं, हम हमारी पार्टी जीतने वाली है यहाँ से।
सर कितना भी दावेदारी करे, बस वो उनका एक खाली फेक है। आज इतने सालों से उनकी सरकार चल रही थी, वहाँ घोसी विधानसभा क्षेत्र में उन्होंने क्या किए? क्योंकि हमारे जो है ये जो अभी Dara Singh Chauhan वहाँ से निकलने का कारण क्या है, क्योंकि लोगों की जो मांगे हैं, जो चाहिए वहाँ पे अभी तक नहीं हुआ, तो हमको करने का एक मौका मिला हुआ है।
सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी के क्या मिशन है सर घोसी विधानसभा से?
सर हमारा मिशन यही है कि हम उस घोसी विधानसभा चुनाव अच्छे मतों से विजयी तो ज़रूर होंगे, और वहाँ आने के बाद हमारा एक जो है इतिहास खड़ा हो जाएगा कि हम बीजेपी सरकार में जो अभी तक हमारे नेताजी की मांगे हैं पूरी नहीं हुई है, अति पिछड़ा, गरीब, दलित, इनके लिए बहुत बीसों सालों से लड़ाई लड़ रहे हैं और इतना रात दिन एक करके बेचारे इतना मेहनत हमारे मंत्री जी क्यों कर रहे हैं, अपने लिए नहीं, गरीबों के हित की बात किए हैं।
सर, जानना चाहेंगे और समाजवादी पार्टी से क्या ऐसा कारण रहा कि उनसे रिलेशन टूट गया?
सर कारण यही था कि अखिलेश जी के जब साथ में उन्होंने चुनाव लड़े लोकसभा, तो विधानसभा, तो उनकी कुछ मांगे थी सर, वो मांगे पूरी ना होने को जैसे उन्होंने बोल दिया कि भैया राम राम, हम आज तो अपने घरे रहा, हम अपने घरे, हम जौने बदे जौन हुए राजनीतिक में कदम रखे ही, हम तो योगी मोदी साहब के भी कुछ समय पहले उस कमेटी के अंदर थे, उनको भी हमने ऐसा बोल दिया था कि भैया हमारी जो मांगे पूरी करेगा हम उसका साथ देंगे, मर मिट जाएंगे, लेकिन हम गरीबों के हित की बात करेंगे।
जी। जी। जी, अभी बीजेपी में शामिल हुए हैं ओमप्रकाश राजभर जी, तो क्या गारंटी है कि 2024 के चुनाव तक बने रहेंगे?
सर, हमारे ओमप्रकाश राजभर जी की ऐसी एक सोच है कि वो महाराजा सुहेलदेव और बाबा भीमराव अंबेडकर कांशीराम जी का एक जो है अवतार लिए हुए हैं कि जिन्होंने उन्होंने जो करके दिखाया वो एक उनका एक दिल में एक ठान चुके हैं कि हम वो करके दिखाएंगे जो अभी तक पिछड़ों दलित अत को उनका अधिकार नहीं मिला है, और हम अधिकार के लिए मर रहे हैं और काम करते रहेंगे और लेके रहेंगे।
जी। तो क्या लगता है घोसी विधानसभा से माननीय दारा सिंह जी जीत सकते हैं?
सर, घोसी विधान लोकसभा विधानसभा चुनाव तो उनकी कोई रोक ही नहीं सकता, कम से कम पचास साठ हज़ार वोटों से उनकी जीत होने वाली। ये तो सपा के लोग और सब जो है विपक्ष वाले बौखलाए हुए हैं कि यार अब हमारी नैया तो अब ख़त्म ही हो जाएगी, ज़िंदगी में हम कोई काम के नहीं रहेंगे क्योंकि बीजेपी की लहर है। और ये क्यों जीतने का मेन कारण क्या है कि पीएम मोदी साहब और योगी साहब जो आज कारवा दिखा दिए हैं, मैं देख रहा हूं कि लोगों के पास जो कच्चे मकान थे बेचारे भीग रहे थे बारिशों में, और बड़ी बड़ी कठिनाइयों से उन्होंने अभी तक अपना जीवन व्यतीत किए सर। और ये लग रहा है कि योगी मोदी ने जो कारवा दिखा दिए हैं, आज जो है सारे गाँव में जाओ तो एक लहर आती है कि पक्के मकान में लोग रहे हैं और वो बड़ों का भी जो है एक फाइट कर रहे हैं कि यार हम तुमसे कम नहीं हैं।
जी।
आज ये देख के बड़ी खुशी हो रही है कि जीत तो पक्की होगी। Dara Singh Chauhan भारी मतों से लोग अपना एक मन बना के बैठे हुए हैं, इंतज़ार है पाँच दिसंबर की घड़ी को, और देख लेना कि बीजेपी की लहर सारे जगह कमल का फूल ही फूल खिलेगा।
जी सर। अगला सवाल रहेगा सर आपसे, जो चंद्रयान थ्री जो भारत की एक बड़ी सबसे बड़ी उपलब्धि रही है, तो इस पे क्या कहेंगे?
भाई वो तो चंद्रयान का जो ये बहुत बड़ा एक वो है, इसको तो मानना पड़ेगा, इसको कोई रोकने वाला नहीं है। सर, हमारा भारत जो है आज के युग में जो जो काम कर रहा है, आने वाला समय अभी ज़्यादा समय नहीं है, कुछ समय में ये भारत चमकेगा और भारत दिखेगा कि अमेरिका और आज सारे देशों में क्या चल रहा है वो हमारा भारत दिखाएगा। तो हमारे नेताजी के ऊपर देखिए, मंत्री ओम प्रकाश नेताजी के लगले विभोर बतिया और पीछवा लगल बाटे सारे चोर पपिया। तो भैया हमारे नेताजी को कोई जो है गिराने वाला नहीं है, क्योंकि वो महाराजा सुहेलदेव के वंशज हैं। जैसे कि महाराजा सुहेलदेव आज जानते हैं कि भारत को आज़ाद करने वाले हमारे जो है एक बहुत बड़े जो है एक योद्धा और जो कारवा करके दिखाए कि मुग़लों इतने बाहर विदेशों से आए हुए आक्रमण के लिए सारा पस्त करते हुए इस <coughs> जौनपुर की धरती से वाराणसी और लाल किले दिल्ली तक पहुंचते पहुंचते जब महाराजा सुहेलदेव को मालूम हुआ कि कुछ अग्राधिकारियों ने हमारे देश में चढ़ाई कर रहे हैं और अस्त पस्त कर रहे हैं पूरा जो है, जब महाराजा सुहेलदेव की बातें मालूम हुई तो अपनी सेनाओं को कम से कम थोड़ी सी सेनाओं को लेके जब मैदान में उतरे तो वहाँ जो है बहराइच के मैदान जो है सबको अपनी तलवार जब 40 किलो की उठाए तो सबको जो है एक साथ परास्त कर दिए। आज महाराजा सुहेलदेव नहीं होते तो हमारा भारत देश भी नहीं होता।
जी धन्यवाद सर। ये थे Dr. Lalji Bhardwaj जी, जो सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी महाराष्ट्र के उपाध्यक्ष थे। तो इसी के साथ मिलते फिर अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।
जय सुहेलदेव।